हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद एंड स्वागत है आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं सहायक boring technician के लिए trade के टॉप थर्टी mcq जो कि मोस्टली रिपीटेड है, यानी बार बार जो पूछे जाते हैं टेक्निकल एग्जाम में, ठीक है। तो बस वीडियो के एंड तक बने रहें क्योंकि यहाँ से आपको एक से दो क्वेश्चन श्योर हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, यदि चैनल पर नए हैं तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको सबसे पहले पल पल की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को, बस वीडियो के एंड तक बने रहें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे उसी क्वेश्चन को लिया गया है जो कि मोस्टली रिपीटेड है, इसलिए वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि भारत में इस्पात का उत्पादन जो है किस विधि के द्वारा होता है, यानी भारत में जो इस्पात का उत्पादन होता है सबसे अधिक किस विधि के द्वारा सबसे अधिक होता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ से पिक आउट करना है। तो पहला ऑप्शन दिया है कि एलडी विधि द्वारा, दो दूसरा है ओपन हर्थ विधि द्वारा, और तीसरा है बेसमे, बेसेमर विधि द्वारा, और तीसरा है सीमेंटाइजेशन विधि द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो फाइनली आंसर हो जाएगा ओपन हर्थ विधि द्वारा, यानी भारत में इस्पात का उत्पादन जो होता है, स्टील का उत्पादन जो होता है किस विधि द्वारा सबसे अधिक होता है, तो ओपन हर्थ विधि द्वारा सबसे अधिक होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाई कार्बन स्टील का उत्पादन जो है निम्न में से किस विधि द्वारा किया जाता है। तो हाई कार्बन स्टील का उत्पादन जो होता है यह सीमेंटेशन विधि द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? सीमेंटेशन विधि द्वारा, यानी right answer will be option number B हो जाएगा। यानी सीमेंटेशन विधि द्वारा जो है हाई कार्बन स्टील का उत्पादन किया जाता है, जिसको कहते हैं एच सी एस, यानी हाई कार्बन स्टील के द्वारा, ठीक है। एच सी एस का जो फुल फॉर्म होता है कि हाई कार्बन स्टील, यानी इसका उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है, तो सीमेंटेशन विधि द्वारा किया जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहां अधिक मात्रा में और जल्दी स्टील का उत्पादन करना हो वहां किस विधि का उपयोग किया जाता है। यानी जहां पे क्विक रि-, रिएक्शन करना हो, यानी जहां पे अधिक मात्रा में जल्दी स्टील का, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर करना हो, उत्पादन करना हो, वहां किस विधि का उपयोग किया जाता है, तो वहां फाइनली जो है इलेक्ट्रिक विधि का उपयोग किया जाता है, यानी इलेक्ट्रिक सिस्टम का उपयोग किया जाता है। तो right answer will be option number D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि स्टेनलेस स्टील का उत्पादन जो है फाइनली किस विधि द्वारा किया जाता है। तो जो स्टेनलेस स्टील होता है इसका उत्पादन किस विधि के द्वारा किया जाता है, तो स्टेनलेस स्टील का उत्पादन जो होता है इलेक्ट्रिक आर्क विधि के द्वारा होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी इलेक्ट्रिक आर्क विधि द्वारा जो होता है स्टेनलेस स्टील का उत्पादन किया जाता है। तो स्टेनलेस स्टील किसका बना होता है, क्योंकि कई बार पूछा है यहाँ से क्वेश्चन, तो यह लोहा, निकिल और क्रोमियम का बना होता है, यानी एल एन सी इसको कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में एल एन सी भी कहा जाता है। स्टेनलेस स्टील किसका बना होता है, एल एन सी का बना होता है, यानी लोहा, निकिल, क्रोमियम, ठीक है। तो स्टेनलेस स्टील का उत्पादन निम्न में से किस विधि के द्वारा किया जाता है, तो इलेक्ट्रिक आर्क विधि के द्वारा किया जाता है। तो right answer will be option number C हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि हाई स्पीड स्टील जो होता है यानी एच एस एस, ठीक है, हाई स्पीड स्टील का उत्पादन जो है किस विधि के द्वारा किया जाता है? तो हाई स्पीड स्टील का उत्पादन जो है या हाई फ्रीक्वेंसी मेथड के द्वारा किया जाता है। तो right answer will be option number A हो जाएगा, यानी हाई फ्रीक्वेंसी विधि द्वारा हाई स्पीड स्टील का उत्पादन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अलौह धातुओं के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि कमेंट बॉक्स में इसको आपको बताना है, ठीक है, आपके लिए यह आज का क्वेश्चन है, ठीक है, यह आपके लिए है, आपको इसको बताना है। बाकी अगले वीडियो में हम इसका आंसर बता देंगे, ठीक है। तो जो सबसे पहले आंसर देगा उसको, उसके कमेंट को हम पिन कर देंगे कि अलौह धातुओं के संबंध में कौन सा कथन सही है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, यहाँ से आपको पिक करना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है अलौह धातुओं में सबसे अधिक गलनांक जो होता है किस धातु का होता है? तो अलौह धातुओं में सबसे अधिक गलनांक जो होता है वह किसका होता है? वह कापर का होता है, ठीक है, कापर का होता है। कापर का जो सिंबल होता है सी यू होता है। तो अलौह धातुओं में सबसे अधिक गलनांक किसका होता है? कापर का होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घरेलू बर्तनों पर अंदर की तरफ से धातु संरक्षित लेपन होता है, यानी जो घरेलू बर्तन होते हैं, ठीक है, उनके अंदर जो होता है, अंदर की तरफ धातु संरक्षित लेपन होता है, तो वह किसका लेपन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसका टिन का होता है। किसका होता है? टिन। टिन का जो सिंबल होता है क्या होता है? एस एन होता है, ठीक है। तो कई बार पूछता है कि टिन का सिंबल क्या होता है, तो टिन का सिंबल होता है एस एन। तो जो घरेलू बर्तन होते हैं, घर घरेलू बर्तनों के अंदर जो है, अंदर की तरफ जो धातु संरक्षित लेपन होता है वह किसका होता है? तो टिन का होता है। लेकिन आजकल जो इंडक्शन वगैरह पे जो बर्तन यूज होते हैं उसमें किसकी परत होती है अगर पूछा पूछा जाए, अगर सिंपली इस तरीके से पूछ लें कि जो आजकल बर्तनों में जो इंडक्शन चूल्हे पर प्रयोग किया जाता है उनमें किसकी परत उपयोग की जाती है, तो वह टेफ्लॉन की प्रयोग की जाती है, ठीक है। किसकी परत होती है? टेफ्लॉन की। या कई बार क्वेश्चन बना इसलिए इसको पेन डाउन जरूर कर लीजिएगा। किसकी परत होती है? टेफ्लॉन की परत होती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा तत्व जो है मिश्र इस्पात को संक्षारण रोधी बनाता है, यानी यहाँ पे कौन सा ऐसा तत्व है जो कि मिश्र इस्पात को संक्षारण रोधी बनाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी टंगस्टन जो होता है, टंगस्टन जो होता है यह मिश्र इस्पात को संक्षारण रोधी बनाता है। तो right answer will be option number B हो जाएगा, टंगस्टन।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीमेंटाइट कार्बाइड के विषय में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। यानी यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, या इसको आप कह सकते हैं कि चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनमें से आपको पिक आउट करना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। बाकी तीन यहाँ पे सही होंगे और एक गलत है, उसी को यहाँ पे छांटना है। तो पहला दिया है कि यह एक अलौह धातु होता है, सीमेंटाइट जो यानी सीमेंटेड कार्बाइड जो होता है यह एक अलौह धातु होता है, बिल्कुल सही है। सेकंड है यह टंगस्टन कार्बाइड, टाइटेनियम, कोबाल्ट और कार्बन का मिश्रण होता है। यानी जो सीमेंटाइट कार्बाइड होता है यह टंगस्टन, टाइटेनियम और कोबाल्ट का जो है मिश्रण होता है और कार्बन का भी, ठीक है। और इसके टेम्परेचर की बात करें तो यह जो है 1000 डिग्री सेल्सियस तापमान को सहन कर सकता है। यानी कितने टेम्परेचर को सहन कर सकता है, 1000 डिग्री सेल्सियस को। इसका प्रयोग नेक्स्ट है, इसका प्रयोग माइक्रोमीटर बनाने में किया जाता है, ये गलत है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसका प्रयोग माइक्रोमीटर बनाने में नहीं किया जाता है। तो हमारा फाइनली क्या स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, सीमेंटेड जो कार्बाइड जो होता है, सीमेंटेड कार्बाइड जो होता है यह एक अलौह धातु है, यह टंगस्टन कार्बाइड, टाइटेनियम, कोबाल्ट और कार्बन का मिश्रण होता है। यह 1000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को सहन कर सकता है, राइट। तो यहाँ पे तीन स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन चौथा स्टेटमेंट गलत है, इसलिए यहाँ पे फोर्थ वाला आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो दसवें का right answer will be option number D हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्टीलाइट के विषय में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। यानी स्टीलाइट, स्टीलाइट को आप जैसे हिस्ट्री में पढ़े होंगे, जो वहाँ पे नवपाषाण काल, पूरा पाषाण काल, वहाँ पे स्टेलाइट वर्ड यूज हुआ है, ठीक है। स्टेलाइट का मतलब होता है सेल खड़ी होता है। क्या होता है, सेल खड़ी। तो स्टेलाइट के विषय में कौन सा शब्द यहाँ पे, कौन सा कथन जो है गलत है। तो इलेवेंथ का यहाँ पे पहला दिया है स्टेलाइट, यह एक अलौह मिश्र धातु है, बिल्कुल सही है। यह कोबाल्ट, क्रोमियम, टंगस्टन का मिश्रण होता है। किसका मिश्रण, कोबाल्ट, क्रोमियम, टंगस्टन का मिश्रण होता है। यह झटका को सहन नहीं कर सकता है, ठीक है। इसे फोर्ज किया जा सकता है, ये चीज़ें बिल्कुल गलत हैं, ठीक है। तो इलेवेंथ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसे फोर्ज किया जा सकता है, ये चीज़ें गलत हैं। तो right answer will be option number D हो जाएगा। बाकी तीन स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टेलाइट किस टेम्परेचर तक अपनी क्षमता बनाए रखता है। जो स्टेलाइट यानी जो सेल खड़ी होता है किस टेम्परेचर तक अपनी कैपेसिटी जो है बनाए रखता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से पिक आउट करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 820 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर जो है बनाए रखता है। स्टेलाइट जो होता है यानी सेल खड़ी जो होता है वह 820 डिग्री सेल्सियस तक अपने टेम्परेचर की क्षमता को बनाए रखता है।
अगला क्वेश्चन है कि सिरामिक्स के विषय में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। सिरामिक्स का मीन्स होता है कि चीनी मिट्टी वाले जो बर्तन होते हैं। सिरामिक्स जो यहाँ पे दिया है यह इंग्लिश है, ठीक है। इसका मीन्स जो होता है, इसका हिंदी अर्थ जो होता है चीनी मिट्टी का बर्तन होता है। तो यहाँ पे पहला कथन दिया है थर्टीन का कि यह एक आधुनिक पदार्थ है, बिल्कुल सही है। यह एल्यूमिनियम ऑक्साइड और पाउडर से बनाया जाता है, ये भी सही है। नेक्स्ट है इसका प्रयोग जो है कास्ट आयरन, प्लास्टिक और रबड़ को टर्निंग में किया जाता है, ये भी सही है। यह जो है 2000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को सहन कर सकता है, ये चीज़ें यहाँ पे गलत हैं। तो हमारा फाइनली राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हीरा के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे गलत है? तो हीरा के विषय में जो पहला दिया है, पहला कथन दिया है कि यहाँ पे यह सबसे हार्ड पदार्थ है, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट है कि इसका प्रयोग हल्के कट और जॉब फिनिशिंग में किया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट दिया है यह जो है 1600 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक सहन कर सकता है, ये भी सही है। और यह झटके को सहन करता है, ये चीज़ें यहाँ पे गलत हैं, ठीक है। तो right answer will be option number D हो जाएगा। फ्रेंड्स आपको पीडीएफ के लिए बता दें तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे सेंड कर दिया जाएगा, इसलिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लें क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप जो है फुल हो चुका है, ठीक है। बाकी जो लोग व्हाट्सएप पे जुड़ चुके हैं उनको भी सेंड कर दिया जाएगा और जो टेलीग्राम पे नए सब्सक्राइबर हैं उनके लिए भी सेंड कर दिया जाएगा। तो आप लोग टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया, वहाँ से एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेकआउट करें क्योंकि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कास्ट आयरन का वह गुण जो है जिसके कारण उसके मशीनों के भारी बेड व फ्रेम बनाए जाते हैं, यानी कास्ट आयरन का वह गुण जिसके कारण उसके मशीनों के भारी बेड व फ्रेम बनाए जाते हैं। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा option number B, compressive strength के, ठीक है। किसके? कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के। अगला क्वेश्चन है प्लेटिनम एक धातु है, इसे निम्न वर्ग में रखा जाता है। जो प्लेटिनम एक धातु है इसे किस वर्ग में रखा जाता है? फेरस मेटल में कि फेरस एलाय में कि नॉन फेरस मेटल में कि नॉन फेरस एलाय मेटल में? तो जो प्लेटिनम एक धातु है इसे जो है नॉन फेरस में रखा जाता है। किस में रखा जाता है? नॉन फेरस मेटल में। तो right answer will be option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाई स्पीड स्टील में मिलाई जाने वाली प्रमुख धातु कौन सी है? यानी हाई स्पीड स्टील जो होती है एच एस एस, यानी हाई स्पीड स्टील में कौन सी धातु जो है प्रमुख रूप से मिलाई जाती है? तो हाई स्पीड स्टील में वैनेडियम मिलाई, अ, कौन सी मिलाई जाती है? वैनेडियम मिलाई जाती है।
सॉरी हाई स्पीड स्टील में जो है कौन सी धातु मिलाई जाती है? यहाँ पे क्रोमियम, टंगस्टन, वेनेडियम और निकिल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी टंगस्टन, ठीक है। हाई स्पीड स्टील में टंगस्टन मिलाई जाती है। तो right answer will be option number B हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी धातु का रासायनिक गुण है, ठीक है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कह रहा है कौन सा गुण जो है रासायनिक गुण है, नहीं धातुओं के लिए, मेटल के लिए कौन सा गुण जो है रासायनिक गुण है। तो यहाँ पे जंग लगना जो होता है एक रासायनिक गुण है, यानी केमिकल प्रोसेस होता है। तो right answer will be option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कांसा किसका मिश्र धातु है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं और एबीटी के एग्जाम में ऐसे ही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कांसा किसका मिश्र धातु होता है? तो कांसा जो होता है किसका मिश्र धातु है? तांबा और टिन का होता है। किसका होता है? तांबा और टिन का होता है। तो right answer will be option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है क्यूपोला भट्टी में पिग आयरन, कोक और चूने का पत्थर किस अनुपात में मिलाया जाता है? यानी जो क्यूपोला भट्टी होती है उसमें जो है पिग आयरन, कोक और चूने का जो पत्थर होता है किस रेशियो में मिलाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो संबंध चार संबंध एक के रेशियो में मिलाया जाता है। यानी आप ऐसा कह सकते हैं कि पिग आयरन जो होता है दो परसेंट मिलाया जाता है, कोक जो होता है चार के रिलेशन में मिलाया जाता है और चूना पत्थर जो होता है एक के रिलेशन में मिलाया जाता है। तो अगर इस तरह से क्वेश्चन ना पूछे एग्जाम में, अगर कहीं इस तरह से पूछ ले क्यूपोल, क्यूपोला भट्टी में पिग आयरन और चूने पत्थर का रेशियो कितना होता है, तो दो संबंध एक हो जाएगा, ठीक है। तो आप अगर तीनों याद रखेंगे तो कोई भी यहाँ से रिलेशन आप निकाल सकते हैं कि क्यूपोला भट्टी में पिग आयरन, कोक और चूने का जो पत्थर होता है इसमें अनुपात कितना मिलाया जाता है, तो दो संबंध चार संबंध एक के रेशियो मिलाया जाता है। तो right answer will be option number D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बिजली बल्ब जो फिलामेंट होता है किसका बनाया जाता है? तो बिजली का जो बल्ब होता है इसका फिलामेंट जो होता है वह किसका बनाया जाता है? तो बिजली के बल्ब का जो फिलामेंट होता है वह टंगस्टन का बनाया जाता है। तो right answer will be option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गन मेटल जो होता है किस धातुओं का मिश्रण होता है? तो गन मेटल जो होता है किन धातुओं का मिश्रण होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। तो जो गन मेटल होता है किस धातुओं का मिश्रण होता है? या तांबा, टिन और जिंक का मिश्रण होता है। तो right answer will be option number D हो जाएगा। गन मेटल किसका मिश्र धातु होता है? तांबा, टिन और जिंक का होता है। अगला क्वेश्चन है कि गैसोहाल मिश्रण किसका होता है? जो गैसोहाल होता है यह किसका मिश्रण होता है? तो गैसोहाल जो मिश्रण होता है यह किसका होता है? यह हो जाता है पेट्रोल और एल्कोहल का हो जाता है। किसका होता है? पेट्रोल और एल्कोहल का हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है, रोल्ड गोल्ड मिश्रण होता है कितना परसेंट, यानी जो रोल्ड गोल्ड होता है वह कितने परसेंट से मिलकर बना था। अगर इस तरह से ना क्वेश्चन पूछे, बोल दे कि अगर रोल्ड गोल्ड किसका मिश्रण होता है, तो जो रोल्ड गोल्ड होता है वह कॉपर और एल्यूमिनियम का मिश्रण होता है। किसका होता है? कॉपर और एल्यूमिनियम का मिश्रण होता है। यहाँ से दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, पहला तो परसेंटेज पूछ लेगा और दूसरा डायरेक्टली पूछ लेगा कि किसका मिश्रण मिश्रण होता है। तो रोल्ड गोल्ड जो होता है कॉपर इसमें 90 परसेंट होता है और एल्यूमिनियम जो होता है 10 परसेंट होता है। अगर इस तरह से परसेंटेज ना दिया रहे, पूछे किसका मिश्रण होता है, तो कॉपर और एल्यूमिनियम का मिश्रण होता है। ठीक है, तो रोल्ड गोल्ड किसका मिश्रण होता है? तो कॉपर और एल्यूमिनियम का मिश्रण होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे दो क्वेश्चन है, इसको जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, टाटा जो है लौह इस्पात प्लांट जो है किस राज्य में है? टाटा लौह इस्पात प्लांट जो है किस राज्य में है? तो यह जो है झारखंड राज्य में है। तो right answer will be option number क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, टाटा लौह इस्पात प्लांट किस राज्य में है? झारखंड में है। अगला क्वेश्चन है कि बैबिट मेटल जो होता है किसका एलाय होता है? ठीक है, यानी बैबिट मेटल जो होता है किसका एलाय होता है? तो यह हो जाता है 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी टिन, एंटीमनी व जिंक का मिश्रण होता है। तो right answer will be option number D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि व्हाइट मेटल जो होता है किस एलाय से तैयार किए जाते हैं? तो जो व्हाइट मेटल होता है किस एलाय से तैयार किए जाते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ से आपको पिक आउट करना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B, lead, tin, copper व एंटीमनी के होते हैं। ठीक है, यानी व्हाइट मेटल जो होता है किसका एलाय होता है, किससे तैयार किया जाता है? तो लेड, टिन, कॉपर और एंटीमनी का मिश्रण होता है। अगला क्वेश्चन है, टंगस्टन का गलनांक कितना होता है? जो टंगस्टन होता है, टंगस्टन का गलनांक कितना होता है? तो टंगस्टन का गलनांक जो होता है 3380 डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? 3380 डिग्री सेल्सियस। तो इसका फाइनली आंसर क्या हो जाएगा? Right answer will be option number D हो जाएगा। ठीक है, ये टंगस्टन का गलनांक कितना होता है? 3380 डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि क्वाइन मेटल जो होता है किसका मिश्रण होता है? जो क्वाइन मेटल होता है यह किसका मिश्रण होता है? तो क्वाइन मेटल जो होता है यह जो है कॉपर और निकिल का मिश्रण होता है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो सिंपली ऐसे पूछ लेता है कि क्वाइन मेटल किसका मिश्रण होता है, तो क्वाइन मेटल कॉपर और निकिल का मिश्रण होता है। ये तो पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा परसेंटेज में पूछ लेता है कि कितने परसेंट मिलकर बने होते हैं, तो कॉपर 75% होता है और वहीं पे निकिल जो होता है 25% हो जाता है। ठीक है, 25 और 75 कितना हो गया, 100 हो गया। कोई चीज़ें होती हैं 100% मिलकर बनी होती हैं, जब एक चीज़ अगर पता रहेगा दूसरा ऑटोमेटिक पता हो जाएगा। ठीक है, तो कॉपर पचहत्तर परसेंट होती है और निकिल जो है पच्चीस परसेंट होती है, right. Next and last question है आज का कि बेल मेटल जो होता है किसका मिश्रण होता है? तो बेल मेटल जो होता है वह कॉपर और टिन का मिश्रण होता है, ठीक है। कि टिन का प्रतीक क्या होता है? टिन का जो होता है एस एन होता है, राइट। तो बेल मेटल किसका मिश्रण होता है? कॉपर और टिन का मिश्रण होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमने यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन जो कि मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, जो कि एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हुए हैं, इस क्वेश्चन को यहाँ पे कवर किया, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऐसी सीरीज आपको पर डे देखने को मिलेगी, ठीक है। बाकी हम सिलेबस वाइज आपको कवर करवाएंगे trade, ठीक है, बिल्कुल टॉपिक वाइज, ठीक है, आपका कोई भी सब्जेक्ट नहीं छूटेगा। तो फ्रेंड्स यदि चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर और अपडेट मिलती रहे, ठीक है। तो फ्रेंड्स यदि चैनल पर नए हैं तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, क्योंकि आपके लिए सहायक boring technician के बिल्कुल टॉपिक वाइज यहाँ पे तैयारी करवाई जा रही है, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।